हाय फ्रेंड्स, आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ उड़द की दाल की मिनी खस्ता कचौरी। ये देखने में जितनी क्रंची और क्रिस्पी है, उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। मैंने आधा किलो मैदा लिया है और डेढ़ सौ ग्राम मैंने घी लिया है। घी गर्म होना चाहिए और नमक तो नमक इसमें हम थोड़ा ही डालेंगे और सारा घी डाल के मोयन कर लेंगे। आटा मोयन हो चुका है। नॉर्मल पानी से हम आटा लगा लेंगे। तो हमें सख्त आटा लगाना है। तो आटा मेरा लग चुका है, अब इसको हम ढक देंगे दस मिनट के लिए। तब तक हम दाल पीस लेते हैं। दाल को हम सिलबट्टे पे पीसेंगे क्योंकि हम इसे आपको देसी स्टाइल में बता रहे हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, एक बार आप इस तरह से भी सिलबट्टे पे दाल को पीस कर ट्राई करना आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। ये दाल मेरी पीस चुकी है। दाल को अब हम उठा लेंगे और गैस पे रख देते हैं हम कढ़ाई। उसमें दो चम्मच हम तेल डाल देंगे। तेल के गर्म होते ही कुटा हुआ जीरा डाल देंगे और एक पिंच हींग डाल देंगे। इसमें अब हम उड़द की दाल डाल देंगे और इसे हम भून लेंगे। तो सारे दाल को हम डाल देंगे। इसको ड्राई होने तक हम भूनेंगे लो फ्लेम पे। इसमें अब हम नमक डाल देंगे। दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच इसमें हम सोंठ का पाउडर डालेंगे। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे भी डाल देंगे और एक चम्मच कुटी हुई सौंफ डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और भून लेंगे। दाल को हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है। आधा छोटा चम्मच इसमें हम काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक कि उड़द की दाल अच्छे से ड्राई ना हो जाए। तो हमारी ये उड़द की दाल अच्छे से भुन चुकी है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेंगे। दाल हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम कचौरी बना लेते हैं। तो सबसे पहले आटे के हम छोटे छोटे पेड़े काट लेंगे एक ही साइज़ के और पूड़ी बेल लेंगे। तो मैंने पूड़ी बेल लिया है। इसे हथेली में रख के कचौरी के बैटर को फिल कर लेंगे और कॉर्नर से प्लेट डालते हुए इसका मुंह बंद कर देंगे। इसको अच्छे से चिपकाना है ताकि हमारी कचौड़ी फटे नहीं। तो मैंने देखिए बना लिया है। इसी तरह से हम मैंने सारा बना लिया है। अब चलते हैं तलने के प्रोसेस में। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल मेरा हल्का गर्म हो चुका है। अब इसमें हम अपने कचौरियों को डाल देंगे। ध्यान रहे कि कचौरियों को हमें लो फ्लेम पर ही तलना है। पंद्रह से बीस मिनट लग सकते हैं कचौरियों को तलने में। तो कचौरियाँ मेरी तल चुकी हैं, अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, कितनी क्रंची और क्रिस्पी कचौरी बनी है। तो ये मेरी उड़द की दाल की सुपर टेस्टी मिनी खस्ता कचौरी बनकर रेडी हो गई है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। और आपको।